नमस्कार दोस्तों, Aap Ka Bone Doctor के अगले एपिसोड में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे पीडियाट्रिक या बच्चों के डिसऑर्डर के, जिसमें ग्रोथ रिस्ट्रिक्शन होती है और बोन और जॉइंट्स में डिफॉर्मिटी हो सकती है। तो इसे कहते हैं RICKETS. ये एक जर्मन वर्ड रिकन से लिया गया है, मतलब है इसका ट्विस्टेड। हिस्टोरिकली ये इंग्लैंड में डिस्क्राइब किया गया था और ये प्रोलॉन्ग विटामिन डी डेफिशिएंसी के कारण होता है। इसमें मिनरलाइजेशन ग्रोथ प्लेट, कार्टिलेज और बोन की डिफेक्टिव हो जाती है due to chronic vitamin D deficiency. तो इसको समझने के लिए या वेरियस काइंड्स ऑफ RICKETS को समझने के लिए हमें विटामिन डी का मेटाबॉलिज्म समझना बहुत ज़रूरी है। तो चमड़ी में जब धूप लगती है तो सेवन डीहाइड्रोकोलेस्ट्रॉल कोलेकैल्सिफेरॉल बनता है विटामिन डी थ्री, और ये लिवर में जाके vitamin D three twenty five hydroxylase enzyme से कैल्सीडायोल में कन्वर्ट होता है, जिसे twenty five hydroxy D three कहते हैं। फिर ये किडनी में जाता है और twenty five hydroxy D three one alpha hydroxylase enzyme से ये active form of vitamin D बनता है, जिसे कैल्सीट्रायोल कहते हैं, one twenty five hydroxy D three. तो अगर आप ये चार स्टेप समझ लेंगे तो आपको वेरियस काइंड्स ऑफ रिकेट समझने में आसानी हो जाएगी। तो विटामिन डी का एक्शन क्या होता है? विटामिन डी बहुत ज़रूरी है स्पेशली ग्रोइंग children में। तो ये इम्पॉर्टेंट रेगुलेटर होता है कैल्शियम और बोन होम्योस्टेसिस के लिए। स्मॉल इंटेस्टाइन में ये कैल्शियम और फॉस्फोरस एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है और बोन में कैल्शियम और फॉस्फोरस रिजॉर्प्शन रोकता है और किडनी में कैल्शियम और फॉस्फोरस एक्सक्रीशन रोकता है। तो डेफिशिएंसी में क्या होता है, इन सब चीज़ों का उलट हो जाता है। इंटेस्टिनल एब्जॉर्प्शन कैल्शियम का कम हो जाता है, पैराथायरॉयड हार्मोन बढ़ जाता है, बोन रिजॉर्प्शन होती है टू मेंटेन कैल्शियम लेवल्स। तो विटामिन डी डेफिशिएंसी की डेफिनेशन क्या है?
मोस्ट अप्रोप्रिएट मार्कर जो होता है विटामिन डी स्टेटस का, वो 25 हाइड्रोक्सी विटामिन डी होता है। ये circulating form of vitamin D है with the longest half life. तो अगर ये 25 नैनोमोल पर लीटर से कम होता है तो ये डेफिशिएंसी माना जाता है। अगर बच्चों को ये लेवल या इससे कम लेवल है तो RICKETS बहुत लाइकली है। Less than 50 nanomole per litre represents insufficiency but not deficiency. तो विटामिन डी के कॉजेस क्या होते हैं? विटामिन डी के कॉजेस होते हैं मैटरनल विटामिन डी डेफिशिएंसी। अगर माँ में ही विटामिन डी डेफिशिएंसी है तो बच्चों में भी ये जाती है। Fetal vitamin D acquired is entirely from the mother. जब बच्चा गर्भ में होता है, अगर माँ की विटामिन डी डेफिशिएंसी है तो बच्चे में भी विटामिन डी डेफिशिएंसी होती है। एक बात याद रखने लायक होता है कि ब्रेस्ट फीडिंग में विटामिन डी ज़्यादा नहीं मिलता, तो गर्भ में विटामिन डी मिलना बहुत ज़रूरी होता है बच्चों को। और कॉजेज है low exposure of ultraviolet B light. जब सनलाइट चमड़ी पे पड़ती है तो अल्ट्रावायलेट रेज बी जो है ये विटामिन डी में कन्वर्ट करने में हेल्प करती है। तो अगर आप सनलाइट ले रहे हो कांच के भीतर, घर के अंदर बंद खिड़की से विटामिन डी ले रहे हो, तो ये अल्ट्रावायलेट बी रे जो है ये चमड़ी पे नहीं लगती और विटामिन डी कन्वर्जन नहीं होता स्किन में। दूसरे कॉजेज होते हैं डार्क स्किन कलर वाले बच्चों में ज़्यादा सनलाइट की ज़रूरत पड़ती है और इन्हें अगर सनलाइट नहीं मिले तो इन्हें भी RICKETS होने का चांस ज़्यादा होता है। अगर प्रेगनेंसी में सप्लीमेंटेशन नहीं दिया माँ को तो इससे भी होता है। पुअर न्यूट्रिशन से होता है। अगर माँ एक्सक्लूसिवली ब्रेस्ट फीडिंग कर रही है बच्चे को, जैसे कि मैंने कहा ब्रेस्ट मिल्क में विटामिन डी ज़्यादा नहीं होता है, तो बच्चों को विटामिन डी ड्रॉप्स देने चाहिए पीडियाट्रिशियन से पूछ के। Non vitamin D supplemented formula foods अगर खिलाया, इससे भी विटामिन डी डेफिशिएंसी हो जाता है और वेजिटेरियन डाइट में विटामिन डी डेफिशिएंसी होता है। तो इसका Pathophysiology क्या है, मतलब कि विटामिन डी जब कम होता है तो क्या असर होता है बॉडी पे? तो फॉस्फेट लॉस होता है किडनी से, क्योंकि पैराथायराइड हार्मोन बढ़ता है, क्योंकि कैल्शियम कम हो रहा है बॉडी में तो पैराथायराइड हार्मोन बढ़ता है और बोन से कैल्शियम निकालता है।
फॉस्फेट कम होने के कारण मिनरलाइजेशन ऑफ ऑस्टियोइड कम हो जाता है। बोन सेल्स होते हैं ऑस्टियोब्लास्ट जो ऑस्टियोइड ले करते हैं और ऑस्टियोइड को ऑसिफाई या उसमें बोन जमा होने के लिए कैल्शियम, फॉस्फोरस और अल्कलाइन फॉस्फेटेज बहुत ज़रूरी होता है। तो large amount of osteoid collects, लेकिन ये मिनरलाइज नहीं हो सकता। ऑस्टियोक्लास्ट अनएबल होते हैं उसे पेनिट्रेट करने के लिए और प्रोलॉन्ग सेकेंडरी मिनरलाइजेशन हो जाता है। तो सेकेंडरी मिनरलाइजेशन क्या होता है? तो अगर आप बोन का स्ट्रक्चरल यूनिट देखेंगे, मिनरलाइजेशन जो ऑस्टियोइड का होता है वो बिगिन होता है रैपिड प्राइमरी मिनरलाइजेशन के साथ। उसके बाद सेकेंडरी मिनरलाइजेशन का फेज होता है। ये स्लो और ग्रेजुअल मैच्योरेशन होता है मिनरल कंपोनेंट का, लीडिंग टू कंप्लीट मिनरलाइजेशन। इसका पीरियड अननोन होता है, वेरिएबल होता है बच्चे से बच्चे में। तो आज का एपिसोड यहीं ख़त्म होता है। अगले एपिसोड में हम और बात करेंगे RICKETS की, दो और एपिसोड्स आएंगे, तो ये सीरीज़ ज़रूर देखिए, इससे आपको बहुत नॉलेज मिलेगा। तो अगर आपको पसंद आया तो लाइक करिए, शेयर बटन दबाइए, फैमिली फ्रेंड्स के साथ हमारा चैनल शेयर करिए। हमारा चैनल देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जल्दी मिलते हैं अगले एपिसोड के साथ। Thank you.